हेलो दोस्तों, Computer Sikhen के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Microsoft Office के अंदर जो इंसर्ट टैब होता है, इंसर्ट टैब में हमारा एक Table का टूल होता है, तो इस Table Tool को आप किस तरीके से यूज कर सकते हो इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही डिटेल्स में बताऊंगा। तो ये क्या होता है, इसको हम कैसे यूज करते हैं ये तो हम जानेंगे ही, साथ में मैं आपको बता दूं कि अगर आप Microsoft Office सीखना चाहते हैं बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, तो अगर आप सारे के सारे टूल्स को बहुत ही डिटेल्स में सीखना चाहते हैं, मैंने आपको एक एक टूल पर डेडिकेटेड वीडियो बना करके दिया है जो कि चैनल पर ऑलरेडी आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट के अंदर। तो अगर आप Microsoft Office बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक सीखना चाहते हैं, फिर भले आपका वर्ड हो, पावर पॉइंट हो या एक्सेल हो, तो चैनल पर विजिट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, आपको MS Office की प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें आपको सारे Tutorial मिल जाएंगे सीरियल से लगे हुए। तो चलिए अब हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसे आप MS Word के अंदर Table Tool को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये Table Tool क्या होता है बेसिकली, तो MS Word के अंदर जो Table Tool होता है, जैसे आप इस पर एरो लेके जाओगे तो यहाँ पर आपको सिंपल सा ये बताता है कि Table Tool में होता क्या है। यहाँ पर आप इंसर्ट कर सकते हैं या फिर ड्रॉ कर सकते हैं Table को इनटू the document, अपने डॉक्यूमेंट के अंदर। ऑलराइट, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, Table Tool का यूज करके आप अपने वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर टेबल्स को क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे आप ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। जैसे पहला यहाँ पर आपको बॉक्स मिलता है इतना सारा, ये देखिए बड़ा सा। तो इसका यूज हम किस लिए करते हैं, इसका यूज तब करते हैं जब हमको एक सिंपल सा Table बनाना होता है। जैसा कि यहाँ पर आप जैसे जैसे इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे नीचे आपको प्रीव्यू दिखाई देगा पेज में आपको। इस तरीके से आप Table बनाना चाहें तो आप इस पर सिंपल सा क्लिक करके आप आसानी से Table यूज कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन नीचे मिलता है इंसर्ट Table का। इंसर्ट Table में क्या होता है, आप खुद की नई Table क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आपसे पूछेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे पूछेगा कितने कॉलम बनाने हैं, कितने रो बनाने हैं, उस तरीके से आपको ओके करना है और आपकी ये Table बना करके आपको दे देगा। ऑलराइट, तो फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं फिलहाल के लिए इसको डिलीट कर देता हूँ, ये अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो आगे हम आते हैं, अगले टूल पर बात करते हैं। अगला ऑप्शन यहाँ पर आता है आपको ड्रॉ करने के लिए। अगर आप Table ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप उसको भी सिंपल सा इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरीके से Table को ड्रॉ करेंगे तो आप बहुत आसानी से टेबल्स को बना पाएंगे। जैसे आप बनाना चाहें आप ड्रॉ भी कर सकते हैं। तो ये सब कैसे करते हैं इस पर मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, अगर आप बोलेंगे कमेंट करेंगे तो ज़रूर बना दूंगा। अगला ऑप्शन यहाँ पर दिया जाता है यहाँ पर एक्सेल स्प्रेडशीट का। अगर आपकी कोई एक्सेल फाइल पड़ी है आपके कंप्यूटर में, अगर आप उसी वाली एक्सेल फाइल को यहाँ पर यूज करना चाहें तो आप एक्सेल फाइल भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आप इस पर क्लिक करके भी डायरेक्टली आप एक्सेल की फाइल को यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आपकी जो एक्सेल की फाइल है यहाँ पर आपको आ जाएगी। अब यहाँ पर आप जैसे एक्सेल में काम करते हैं सेम उसी तरीके से आप यहाँ पर भी काम कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको सेम एक्सेल की ही Table मिलेगी, आप इसको भी प्रॉपरली यूज कर सकते हो जैसे आप एक्सेल में यूज करते हैं।
ऑलराइट, तो फिलहाल के लिए मैं अभी इसको डिलीट कर देता हूँ, अभी मेरे काम की नहीं है। अगले ऑप्शन पर बात करते हैं। अगला ऑप्शन हमारा क्या रहेगा, तो अगला ऑप्शन यहाँ पर दिया जाता है क्विक टूल बार्स का, सॉरी क्विक टेबल्स का। तो क्विक Table में क्या होता है, यहाँ पर आपको कुछ बनी बनाई टेबल्स मिल जाती हैं। जैसे कि यहाँ पर ये देखिए आपको टेम्पलेट दिखाई दे रहा है। तो इन बनी बनाई टेबल्स को भी आप यूज कर सकते हो MS Word के अंदर। जैसे अगर आपको इस तरह की Table यूज करनी है, चाहिए है, तो आप सिंपल से इस पर क्लिक कीजिए, आपको Table मिल जाएगी। अब बाद में आप इसमें डेटा में चेंजेस कर सकते हैं, आप कुछ भी डेटा यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप MS Word के अंदर टेबल्स को यूज कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब फटाफट मैं आपको थोड़ा सा करके दिखाता हूँ। इंसर्ट टैब में जाएंगे, Table पर क्लिक करेंगे। पहले मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ से अपने फोटो को, जैसे यहाँ पर कॉलम और रो बने हुए, यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मेरे पास 4 कॉलम रहें और 4 रो रहें, तो उसके लिए मैं यहाँ से 4 कॉलम ले लेता हूँ। ये देखिए 4 कॉलम हो गए और 4 रो कर लेता हूँ इस तरीके से। ये देखिए हमारे पास 4 कॉलम 4 रो आ गई हैं। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से हम इसको टाइप करना स्टार्ट कर सकते हैं। आप Table में जाएंगे, यहाँ पर आप अपने डेटा को फीड कर सकते हैं। आप जो भी टाइप करेंगे इस तरीके से आप आसानी से उसमें डेटा को टाइप कर पाएंगे। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप टेबल्स को यूज कर पाएंगे अपने MS Word के अंदर। अच्छा, जब आप Table को बना लेते हैं, Table कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आप क्या कर सकते हैं, Table में Formatting भी कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर देखेंगे, ऊपर आपको फॉर्मेट करने के लिए बहुत सारे स्टाइल मिलते हैं, आपको बहुत सारे स्टाइल मिलते हैं। इनमें आप अपने टेबल्स को डिजाइन कर सकते हो, फॉर्मेट कर सकते हो। यहाँ पर आप देखेंगे आपको भर भर कर डिजाइन मिलते हैं। आप जिस भी डिजाइन को चाहें उसको आप सिंपल से यहाँ पर यूज कर सकते हो। ऑलराइट दोस्तों, इस तरीके से। तो फिलहाल मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ, अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो मैं सिलेक्ट ऑल करके इसको डिलीट कर देता हूँ। इंसर्ट टैब में आऊँगा, यहाँ पर एक ऑप्शन मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से आप कैसे टेबल्स को ड्रॉ कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है इंसर्ट Table का, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछना है कि आप कितने कॉलम बनाना चाहते हो अपनी Table के अंदर। तो कॉलम बनाने के लिए यहाँ पर मैं इसको 10 दे देता हूँ, 10 बता देता हूँ, 10 कॉलम बनाने हैं। रोज कितनी चाहिए, रोज मुझे 25 चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मैं 25 टाइप कर देता हूँ। इसे ओके कर दीजिए। ओके करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास जो 10 कॉलम है और 25 रो है आपके पास आ चुके हैं। आपको करना क्या है, सिंपल सा ऊपर जाएंगे, यहाँ से आप इसको फॉर्मेट भी कर पाएंगे। तो इस तरीके से भी आप इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसमें और भी चेंजेस करना चाहें, बॉर्डर में चेंजेस करना चाहें तो बॉर्डर भी लगा सकते हैं। बॉर्डर लगाने के लिए आप ऑल बॉर्डर कर सकते हैं। ऑल बॉर्डर करेंगे आपके सारे बॉर्डर हाईलाइट होंगे। सेटिंग भी डाल सकते हैं आप इसमें, शैडो भी लगा सकते हैं। तो बहुत सारे काम कर सकते हैं। इस पर मैं एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जहां पर मैं आपको टेबल्स को यूज़ करना सिखाऊंगा, बहुत ही डिटेल में बनाऊंगा। आगे हम बात करते हैं ड्रॉ Table के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पर आते हैं ड्रॉ Table में। तो ड्रॉ Table पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आपको पेंसिल मिल जाती है। आप पेंसिल से क्या कर सकते हैं, सिंपल सा इस तरीके से आपको लाइन खींचना है और अपना कॉलम बना लेना है इस तरीके से। उसके बाद फिर से आपको अपनी लाइन से एक नया कॉलम बनाना है कुछ इस तरीके से। तो आप यहाँ से इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप अच्छे से इसको कर पाएंगे।
तो यहाँ पर आप आसानी से टेबल्स को ड्रॉ कर सकते हैं, जितनी मर्जी आप उतनी टेबल्स को यहाँ पर आप ड्रॉ कर पाएंगे। ऑलराइट, अब अगर आप इसको डिलीट करना चाहें तो यहाँ पर इरेजर टूल पर जाएंगे, इरेजर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप किसी को भी आसानी से डिलीट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। ऑलराइट दोस्तों, तो इस तरीके से आप Table को क्रिएट कर सकते हैं और उसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा। आगे हम बात करते हैं अगले ऑप्शन के बारे में। अगला ऑप्शन रहता है स्प्रेडशीट का। तो स्प्रेडशीट पर क्लिक करेंगे एक्सेल पर, तो यहाँ पर आपके वर्ड के अंदर एक्सेल ओपन हो जाएगा, MS Excel. तो जैसे आप MS Excel में काम करते हैं सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी आप अपना डेटा फीड कर सकते हैं, डेटा एंट्री कर सकते हैं। आपको जो भी काम करना हो आप सिंपल से यहाँ पर कर सकते हैं और साथ में ही Formatting भी कर सकते हैं। ऑलराइट दोस्तों, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आप MS Excel को यूज करना चाहें तो सिंपल से आप वर्ड के अंदर ही एक्सेल को भी यूज कर सकते हैं। सेम टू सेम आपको एक्सेल मिलता है, यहाँ पर आप एक्सेल के अंदर सारे काम कर सकते हैं MS Word में ही। ऑलराइट, तो फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं फिलहाल के लिए इसको भी डिलीट कर देता हूँ, सिलेक्ट ऑल करूँगा, डिलीट कर देता हूँ। अगला ऑप्शन देखते हैं। अगला ऑप्शन हमारे पास क्या रहता है, क्विक टेबल्स का। क्विक टेबल्स में हमें बने बनाए टेबल्स मिल जाते हैं, इनमें से आप जो भी चाहें आप उसको सिंपल से इंपोर्ट कर सकते हैं अपने वर्ड के अंदर। जैसे एग्जांपल के लिए मैं कैलेंडर चाहता हूँ, कैलेंडर पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर आप देखेंगे Table के रूप में हमारा कैलेंडर आ चुका है। इसकी साइज को मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ, साइज बड़ी कर लूँगा। यहाँ से आप डेटा में चेंजेस कर सकते हैं। इस तरीके से आप जो भी डेटा चाहें आप उसमें छेड़खानी कर सकते हैं, आप इजीली डेटा को चेंज कर सकते हैं। ऑलराइट, सिलेक्ट ऑल करेंगे। अब इसमें आप Formatting भी कर सकते हैं, इसको मैं बोल्ड कर सकता हूँ, बोल्ड कर सकते हैं, इसमें हम कलर चेंज कर सकते हैं। आप जो भी करना चाहें सारा काम आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप MS Word के अंदर जो Table Tool होता है उसको आप यूज कर सकते हैं और आप उसको यूज करके अच्छे से इसमें Formatting भी कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। तो I hope दोस्तों अब आपको सारा कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा कि MS Word के अंदर हम Table फीचर का यूज कैसे कर सकते हैं, Table Tool को किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर अपने वीडियो को क्लोज करूँगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मन में कोई सवाल है तो कमेंट कीजिएगा और ऐसे और ज़्यादा वीडियो सीखने के लिए हमारे चैनल Computer Sikhen पर जरूर से विजिट कीजिएगा। चलिए दोस्तों, जल्दी मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।